हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आल इस्पोर्ट अड़ा यूटूब चैनल पर दोस्तों यह चैनल आपके लिए लेकर आता है इस्पोर्ट से रिलेटेड सभी पिकार की इन्फॉर्मेशन चाहे वो करेंट की हो फिर वो पच्च्ट की हो या फ्यूचर की हो दोस्तों हमारे चैनल दोरा चलाई गई स्पोर्ट आप 10 कुश्चनों की सीरीज का यह पार्ट 10 है दोस्तों आज का पहला कुश्चन है दोस्तो आज का पहला कोश्चन किर्केट खेल से संबंदित है पहला कोश्चन है टेस्ट किर्केट में एक ओवर में कितने बाउंसर डाले जा सकते हैं और दोस्तों आपके option इस परकार है, option A दो बाउंसर, option B एक बाउंसर, option C तीन बाउंसर, option D चार बाउंसर, दोस्तों आपको बताना है, test cricket में एक ओवर में कितने बाउंसर डाले जा सकते हैं, दोस्तों, एक अक्टूबर 2012 से बदले हुए नेमों के अंसार, test cricket में, एक ओवर में दो बाउंसर, तथा वंडे मैच में, एक ओवर में दो बाउंसर, तथा T20 मैच में, एक ओवर में एक बाउंसर डाली जा सकती है, दोस्तों, आपका right answer हो जाएगा, option number A, एक ओवर में दो बाउंसर, दोस्तों, आपको याद रखना है, test मैच में, एक ओवर में दो बाउंसर, वंडे में, वंडे मैच में, एक ओवर में दो बाउंसर, तथा T20 में, T20 मैच में, एक ओवर में एक बाउंसर डाली जा सकती है, नेश्ट कुश्चन है दोस्तो नेश्ट कुश्चन आपका है सिरीकांद बक्सी किस खेल से जुड़े हुए है दोस्तो आपको बताना है सिरीकांद बक्सी किस खेल से जुड़े हुए है और आपके ओफशन इस पकार है ओफशन A मुक्के बाजी से option B, cricket से option C, basketball से option D, bandwinton से दोस्तो आपको बताना है स्रीकान दक्सी किस खेल से जुड़े हुए है दोस्तो आपका right answer है option number D, bandwinton से दोस्तो स्रीकान दक्सी, bandwinton खेल से जुड़े हुए है दोस्तो ये question UPTGT परिच्छा 2003 में पूछा गया था ये बहुत ही important question है next question है दोस्तो अगला question swimming खेल से सम्बंदित है आपका question है सबसे तेज तैरने की तखिनीक है दोस्तो आपको option है option A, fresh tire option B, best stroke option C, waterfly option D, back stroke दोस्तो आपको बताना है सबसे तेज तैरने की तखिनीक है दोस्तो अंतराष्ट तैराकी पतियोगताएं चार पकार की होती है दोस्तो अंतराष्ट तैराकी पतियोगताएं चार पकार की होती है पहला फिरेश्टाइल दोसरा वाटर फ्लाई तीसरा बैक श्टोक चोहता बैस श्टोक दोस्तो इन में से जो फिरी स्टाइल होती है वो पितियोगता सबसे तेज तेज तेना की तखिनीक की पितियोगता होती है तो इस पेकार आपका राइट एंसर हो जाएगा ओप्सन नमबर A फिरी स्टाइल सबसे तेज तेना की तखिनीक है दोस्तों ये कोश्चन UPPGT परिच्छा 2011 में पूँचा गया था इसे आप याद रखें नेश कोश्चन दोस्तों अगला कोश्चन बॉक्सिंग खेल से संबन्दित है कोश्चन है मुक्के बाजी में प्योग किये जाने वाले दस्ताने बॉक्सिंग गलफ का भार होता है दोस्तों आपको बताना है मुक्के बाजी बॉक्सिंग में प्योग किये जाने वाले दस्ताने जो बॉक्सिंग गलफ होते हैं उनका भार कितना होता है दोस्तों आपके option है, option A, 6-8 OOS, option B, 8-10 OOS, option C, 10-12 OOS, option D, 12-14 OOS दोस्तों आपको बताना है, मुक्के बाजी में प्योग किये जाने वाले दस्ताने, boxing gloves कभार कितना होता है दोस्तों आपका right answer है, option number B, 8-10 OOS दोस्तों, मुक्के बाजी में प्योग किये जाने दस्ताने, boxing gloves कभार 8-10 OOS होता है और अगर हम बात करें, gram में, तो 227-284 gram होता है next question है, दोस्तों अगला question, science से संबंदित है दोस्तों आपका question है, मानों सरीर में कितना पिस्त जल होता है दोस्तों, आपके option है, option A, 30 पिस्त, option B, 50 पिस्त, option C, 90 पिस्त, option D, 70 पिस्त दोस्तों, आपको बताना है, मानों सरीर में कितने पिस्त जल होता है दोस्तों, मानों सरीर में 60 से 70 पिस्त तक जल होता है इस परकार आपका right answer हो जाएगा, option D, 70 पिस्त दोस्तों, यह question बहुत ही important है यह पिछले कुछले वर्सों से हर परिश्चा में पूछा जाता है जैसे UP TGT परिश्चा 2011, UP TGT परिश्चा 2004, राजिस्तान PTI परिश्चा 2013 इन परिश्चाओं में यह question बार बार पूछा गया है यह question बहुत important है, अथा आप याद रखें इसको next question, दोस्तों, अगला question, water polo खेल से सम्मंदित है दोस्तों, आपका question है, water polo खेल में खेल छेत की लंबाई वा चोड़ाई होती है दोस्तों, आपका option है, option A, 40 x 30 गच, option B, 30 x 20 गच, option C, 20 x 30 गच, option D, 50 x 20 गच दोस्तों, आपको बताना है, water polo खेल में खेल छेत की लंबाई वा चोड़ाई होती है दोस्तो आपका राइट आइंसर है और से नमबर बी 30 इंटू 20 गज दोस्तो ये वाटर पोलो पोलो का एक अन्य रूप है परंत ये आयताकार पूल में खेला जाता है दोस्तो इस पेकार का एक आयताकार पूल होता है जिसकी लंबाई 30 गज होती है तथा चोड़ाई जो होती है वो 20 गज होती है नेश कुश्चन है दोस्तो नेश कुश्चन है पूरुषकार से संबंदित आपका कुश्चन है अरजुन आवाट कौन देता है दोस्तो आपके ओप्सन है ओप्सन A राश्पत ओप्सन B पिधान मंतरी अरजुन आवाट कौन देता है दोस्तो आपका राइट एंसर है ओप्सन नमबर A राश्पत दोस्तो अरजुन आवाट राश्पत के द्वारा दिया जाता है दोस्तो इसकी इस्थापना 19162 में हुई थी दोस्तो ये पूरुषकार अंतराश इस्थर पर सरुषेज परदर्शन करने वाले खिलाडी को दिया जाता है इस पूरुषकार में कांसे की प्यतिमा प्रसस्ति पत्र तथा 5 लाख रुपे नगद धर्रास दी जाती है नेट्स कुश्चन है दोस्तो अगला कुश्चन फुटवाल खेल से संबन्दित है आपका कुश्चन है फुटवाल में प्रनल्टी की के स्पॉट कितनी दूरी पर चिन्हित किया जाता है आपके ऑप्सन है ऑप्सन A 9 गज ऑप्सन B 8 गज ऑप्सन C 10 गज ऑप्सन D 12 गज दोस्तो आपको बताना है फुटवाल में प्रनल्टी की की स्पॉट कितनी दूरी पर चिन्हित किया जाता है दोस्तो फुटवाल की खेल में प्रत्तेक प्रनल्टी छेट के भीतर एक प्रनल्टी की की स्पॉट गोल्पोष्ट के बीच मद निबिन्दू से बारा गज की दूरी पर चिन्नित किया जाता है दोस्तों इसे हम इस पकार भी समझ सकते हैं फुटबाल में गोल पोष्ट कुछ इस पकार का होता है गोल पोष्ट के सामने पनाल्टी एरिया होता है पनल्टी एरिया के मध्ध में तथा गोलपोष्ट के मध्ध में 11 मीटर की दूरी पर पनल्टी की के स्पॉर्ट होता है गोलपोष्ट का मध्ध ये हो गया दोस्तों गोलपोष्ट के मध्ध से 11 मीटर की दूरी पर पनल्टी की के स्पॉर्ट होता है जो मीटर में 11 मीटर होता है तथा गज में 12 मीटर होता है और मीटर में 11 मीटर होता है तो दोस्तों पेनल्टी फुटबाल में गोल पोश्ट के बिल्कुल सामने पेनल्टी की स्पार्ट होता है जो गोल पोश्ट के मद इसे बिंदू से 11 मीटर तथा 12 मीटर होता है इस पेकार आपका राइट एंसर हो जाएगा option number D, 12 गज दोस्तो फुटबाल में पिनल्टी की spot फुटबाल गोल पोक्स के मद बिंदू से 12 गज या 11 मीटर होता है next question अगला question अभिनो बिंदा किस खेल से संबन देते आपके option है option A, सत्रंच, option B, निशानेबाजी, option C, कुष्टी, option D, बॉलिबर दोस्तो आपको बताना है अभिनो बिंदा किस खेल से संबन देते हैं दोस्तो आपका राइट एंसर हो जाएगा option number B, निशानेबाजी दोस्तो अभिनो बिंदा निशानेबाजी से संबन देते हैं दोस्तो इन्होंने बीजिंग ओलंपिक 2008 में 10 मीटर एयर राइफल की इस परधा में सोन पदक जीता जो सूटिंग में भारत का पहला सोन पदक तथा भारत का ओलंपिक में नौवा सोन पदक था अगला कोशन होकी खेल से संबन देते हैं दोस्तो आपका कोशन है होकी खेल में मैच प्यारंब होता है आपके ओप्सन है ओप्सन ए किक ओफ से ओप्सन भी फिरी हिट से ओप्सन सी फिलिप से ओप्सन डी बैक पास से दोस्तों आपको बताना है होकी खेल में match प्यारंब होता है दोस्तों आपका right answer हो जाएगा option number D back pass से दोस्तों होकी खेल जब भी प्यारंब होता है back pass से प्यारंब होता है next question thank you दोस्तों दोस्तों अगर इस वीडियो में आपको हमारे दोरा दी हुई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट वाक्स में अवस्थ बताएं चता हमारे वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थेंक्यू दोस्तों